आज की एपिसोड में येल्दिज और आलिया की इमेजिनेशन दिखाई जाती है वो भी बहुत देर तक एनिवेज तो कोमल और कुवर इस इवेंट को स्टार्ट करते हैं लाइफ टेलिकास्ट होती है धेर सारी कॉल्स आती हैं डोनेशन्स करने के लिए ये लोग डोगन को लाइफ में लेते हैं जो 100 मिलियन डोनेट करता है और इन्हें दुआय देता है फिर ये लोग टूंजर को कॉल करते हैं वो 1 मिलियन देना चाते है पर ये लोग कहते हैं टूंजर साब 2 मिलियन देना चाते है टूंजर को माननी पढ़ती है क्योंकि लाइफ टेलीकास्ट हो रही है यह लोग कहते हैं ऐसा नहीं हो सकता कि कोई वादा करे और ना दे क्योंकि शो के आखिर में हम चेक करने वाले हैं कि किसने किसने सच में डोनेट किया है टूंजर भी लाइक दो मिलियन गया यहां almost पूरी कास्ट ही help कर रही है इन लोगों की सिवाए यल्दिस और आलिया के क्योंकि वो लोग तो imagination में खोय हुए अब पहले आलिया सोचती है कि अगर वो ना होती तो यल्दिस का क्या होता imagination में दिखाते हैं कि यल्दिस के काले और करली बाल वापस आ गया ready हो रहा है पर phone पे अपने माशुगा से बात कर रहा है यार कम से कम imagination में तो Yildiz का loyal husband होता anyways Yildiz आज आज आती है तो Ersin phone रख देता है Yildiz कहती हम लोग vacation पे चले Ersin कहती है बहुत खर्चे हो रहे है नहीं जा सकता और अमी भी अकेली हो जाएगी खाने के वक्त Yildiz की सास कहती है कि मेरे दाथ अच्छे नहीं लग रहे dentist के पास जाके अच्छे दाथ लग वाँगी पर महेंगा होगा Ersin कहती है जरूर अमी जितना मर्जी खर्च करे Ersin कहती है अच्छा मुझे तो मना कर दिया था Ersin कहता है अमी के हेल्थ का मामला है Yildiz कहती है पर ये तो अच्छा देखने के लिए है सास कहती है ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं गरती तुम्हाय जाते है ये मुझे कोस्टी है उपर से सारा दिन फोन पे लगी होती है काम भी नहीं गरती Anyways, Ersin ऑफिस जाते हुए अपने अमी को गले लगाता है और Yildiz को बस बाई करके चला जाता है फिर Yildiz देखती है कि उसकी सास एक महेंगी बैग लेके जा रही है Yildiz ताना मारती है तो सास कहती है तुम्हें हिसाब क्यों दूम है फिर दिखाता है कि आस्मा एक अच्छे से घर पे किराय पे रह रही है पर पैसे खतम हो रहे है Yildiz कहते है मुझे पैसे नहीं देता Ersin सब बुरा चल रहे है उसके अमी बिमारी के बाहन है यहाँ दो सालों से रह रही है पताने क्यों ऐसा लगता है कि कहीं पे मेरी जिंदगी बड़ी अच्छी होती आस्मा और Yildiz कहीं शापिंग करने जाते है और वहाँ एक पर्स खरीदते वक्त क्रेडिट कार्ड यूज करती है Yildiz पर पैसे ही नहीं है Yildiz को बेज़एती फील होती है और वह एरसीन को कॉल करके डाटती है एरसीन बहा ना बनाता है और कहते हैं मेरे पास टाइम नहीं है मीटिंग में जा रहा हूँ पर धरसल वह अपने माशुका के साथ भाग रहा है कहते हैं मैंने एक क्रेडिट कार्ड से पैसे उठा लिए हमारे टिकिट्स के लिए ये इल्दिस के बुरे दिन आ रहे है यही डिजर्व करती है वो अब बैठके मेरी अम्मी की देख भाल करीगी प्रेजन में येल्दिस आलिया से कहती है कि तुम मेरे ऐसा हाल क्यों कर रही हो आलिया कहती है क्योंकि अगर तुमने मुझे ठुकराया होता तो ये होता वापस इमेजिनेशन में दिखाते है एरसिन ने पीछे करजा छोड़ दिया इसलिए उसके घर से सारी चीज़े ले जाया जा रहे एरसिन की अम्मी कहती है मेरा बेटा ऐसा होई नहीं सकता तुम लोगों नहीं कुछ किया है अब मेरे दातों का क्या होगा यल्दिस कहती है जीतने है वो भी निकाल लूँगी मैं यल्दिस और आसमा अपने असली घर आ जाते है मायोस होते ऐसे घर वापस आने के लिए यार ये घर तो अच्छा ही है अब यल्दिस वापस उसी कैफे में वही काम करने लगती है जहां वो पहली बार आलिया से मिली आलिया कहती है सौरी अब कोई काम नहीं है वैसे तुम्हारे मना करने के बाद मेरे जिन्दगी अच्छी हो गई है मेरा शोहर मर गया और मैंने दूसली शादी कर ली एक बहुत ही अच्छे और अमीराद में से यल्दिस इसरार करती है जॉब के लिए तो आलिया मान जाती ह यल्दिस काम पे लग जाती है आलिया के घर पे वहाँ देखती है आलिया का शोहर डोगन है वाह आलिया की नजर अब भी डोगन पर ही है इमेजिनेशन में भी अलिया को डोगन बहुत प्यार करता है हर रोज फूल लाता है जेवर लाता है यल्दिस को चाहत होती है अपनी यलिस को डाट के घर से निकाल लिया, फिर यलिस जॉबलेस हो गई और मजबूरन उसे अपने पडोसी से शादी करनी पड़ी, जो के कसाई है, भेर बक्रियों के बीच शादी हो गई यलिस की, यार क्या है ये सब, अलिया की हसी नहीं रुक रही है, अब यलिस की बारी, वो इसके बाद आलिज की सीडेयों से गिर के मौत हो गई, पर खुश होने के जरुएत ने, किसी ने हालित के मौत की गवाई दी और उसने किसे गुनऑगा ठैर रहाया, आलिया को, इसलिए आलिया को जेल हो गई, बहुत सालों बाद जेल से रुआ हुई और ऐसी दिखने लग आलिया को वहाँ जॉब करने कहता है जहां वो यल्दिस से पहली बर मिली थी कुवर आलिया की प्रोफाइल ऐसे बनाता है ताकि ऐसा लगे कि आलिया का क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है उसे वही जॉब मिलती है जो यल्दिस करती थी पर अचानक बॉस आके कहते हैं कि हमें पता चल गया है कि आपकी प्रोफाइल फेक है, आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड है, इसलिए आपको जॉब से निकालता हूँ, आलिया भीट मांगती है पर बॉस निकाल देते हैं, वही पर यल्दिस और जैनब टिप टॉप होके आते हैं, बहुत उन लोगों की खातिर करते हैं, आलिया यल्दिस को देखके शॉक्ट और खुश, उससे वही सब कहती है जो आलिया के इमेजिनेशन में यल्दिस कह रही थी, यानि यल्दिस सहीबा, यादे छे साल पहले यहीं पर मैंने आपको जॉब आफर की थी, यल्दिस कहती ह मुझे नौकरी दे आप, यल्दिस कहती है नहीं चाहिए, मेरे जिन्दे की बहुत हसीन है, आलिया इसरार करती है तो यल्दिस मान जाती है, जैनब कहती है क्यों दिया जॉब इसको, यल्दिस कहती है बेचारी है, देखा कैसे गुरूर खतम हो गया इसका, अब आलिया यल प्रियादे समझ आ गया है एंवे वापस इमेजिनेशन में यल्दिस के जाते ही आलिया डोगन से कहती है आप बहुत अच्छे है पर यल्दिस आपको पसंद नहीं करती आपको धोका देगी वगेरा जैनब सुन लेती है और यल्दिस को बता देती है यल्दिस कहते है इसका बंदोबस्त मैं करती हूँ वो आलिया से कहती है कि डोगन का एक बिजनस वाला दोस्त है वो तरकी में रहना चाता है पर इलिगल काम करता है इसलिए उसे यहां की सिटिजन्शिप नहीं मिल रहे है अगर तू मुझसे शादी कर लो तो यानि डोगन इनाम देगा अगर किस इसमें उसकी मदद की तो आलिया सोचती है यानि इस तरह मैं डोगन के कमपनी में जाओंगी और डोगन को हालित की तरह फसाल होंगी आलिया हां कर देती है यल्दिज एक चद्दर बेशने वाले के पास आती है उसे पैसे देती है आलिया से शादी करने के लिए और कहती है उसे कभी तलाग मत देना वो मान जाता है आलिया की शादी हो जाती है इससे और ये आलिया को चद्दर गिफ्ट करता है शादी में फाइनली इनकी इमेजिनेशन खतम हुई उफ बजगे अलिया कहते है इंपॉसिवल ऐसा होए ने सकता ये लिस कहते है मेरे साथ हो सकते है तो तुम्हाँ सब क्यों ने एनिवेज लिस कहते है हम फाइनल की तरफ जा रहा है क्या तुम तयार हो आलिया कहते है बिल्कुल एपिसोड खतम